वेलकम बैको चौर्ट का सुचूंग वाइस से टेक सुगाइस यहाँ पर सौमी फाइनली अपना एक न्यू वायरलेस पॉर बैंक लॉंच करने जा रहा है जिसमें जो चार्जिंग स्पीड है वो आपको 30 वाट की चार्जिंग स्पीड मिलती है वो भी वायरलेस आप जानते हैं कि that recently सौमी ने इंडिया में अपना एक वायरलेस पॉर बैंक लांच कर सकते हैं और बहुत सारे जो भी वायरलेस दिवायस है उसको आप 30 वाइस चार्ज कर सकते हैं इस सौमी के वायरलेस पॉर बैंक दौरा और इस पॉर बैंक से आप अपने लाप्टोप क को भी चार्ज करते हैं और सौमी का इस पाइनली इसे लांच कर रहा है अपना एक निव फार बैंक जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छा का से कैपेसिटी से लांच होता है वह भी बैटरी के साथ इस वीडियो में आपको जे सौमी का निव 30 वार्ट फार चार्जिंग का वार्ल सौमी का जो निव वार्लेस पार बैंक 30 वार्ट की फार्स चार्जिंग से लांच हो रहा है इसमें गाइस अगर हम बैटरी कैपेसिटी की बात के तो इसमें आपको 20,000 एमेज की इसमें बैटरी कैपेसिटी मिल जाती है इसकी बैटरी बैकाप अभी आपको काफी ज्यादा बैटरी मिलती है और बैटरी कैपेसिटी काफी ज्यादा बढ़ाई गई है और इसमें जो इसकी चार्जिंग आपको वार्लेस चार्जिंग का आपसंस मिलता है वैसे तो यस भी टाइप सी पोर्ट मिलते है या चार्जिंग करने के लिए लेकिन यहां पर वार्लेस वो आपको 30W की फार्स चार्जिंग इसमें मिल जाती है wireless द्वारा यानि आप अपने डिवाइसों को 30W की फार्स चार्जिंग से चार्ज कर सकते हैं जहाँ पर एक्जेंपल पर रिसेंट्ली MI-CUT10 स्रीच का स्मार्टफोन लांच गुआ तो इसमें wireless चार्जिंग का options आपको जो वर्जान है इसमें pricing में difference है क्योंकि इसका जो material powerbank के वो आपको थोड़ा सा difference मिलता है तो इस प्रकार से इसमें pricing आपको अलग-अलग मिल जाती है और गैस यह support करता है मीजिया एप पे जो कि स्वामी का MI हो मीजिया एप होता है उस पे यह support करता है और उसकी मदल से आप इसे control भी कर सकते हैं इस powerbank को अगर जो भी features control करना चाहते हैं और गैस इसमें आप यूज कर सकते हैं USB Type-C interface को क्योंकि इसमें आपको दो USB Type-C के port मिल जाते हैं जिसकी मदल से अगर आपको वायर्ड फोन है मतलब कि जिसमें wireless charging support नहीं करता है उसलिए आप USB Type-C port की मदल से चा कर सकते हैं और गैस यहां पर इसमें battery की बात के तो इसमें आपको lithium-ion का battery मिल जाता है जो कि बहुत ही better battery होती है और आपको high performance यहां पर प्रवाइड करती है इस lithium-ion की battery और गैस यहां पर जो maximum इसमें charging speed हो आपको 65 watt की मिल जाती है यानि आपको जो wireless charging वो तो 30 watt की मिलती है ले तो इस प्रकार से आप इस से 65 watt की fast charging से USB Type-C port की मदद से अपने phone को charge कर सकते है वाइड द्वारा और गैस इससे use किया जा सकता है laptop को भी charge करने के लिए यानि कि Xiaomi के इस new power bank से आप laptop को भी charge कर सकते है वो भी USB Type-C port की मदद से यानि कि laptop को charge करने के लिए भी आपको type-C port मिलता ह और उससे मदद से charge कर सकते हैं तो laptop भी fast तरीके से charge कर देगा और गैस यही कुछ है इस सौमिक स्मार्ट पाउर बैंक जो कि एक wireless power bank मतलब की launch हो रहा है अभी तो इंडिया में नहीं launch हो रहा है अभी चाइना है लेकिन आने वाले कुछ दूनों में इंडिया में भी launch हो गा ह इसके pricing की बात के तो इसका जो guys यहाँ पर जैसे की आप जानते हैं यह दो वर्जन में आचाए एक leather और दूसरा आपको ceramic यहाँ पर जो लेदर वर्जन है उसकी pricing guys आपको 349 यानि guys आपको 49 मतलब की 49 डॉनल के करीब यहाँ पर लेदर वर्जन की pricing आ जाती है लेकिन इसका जो ceramic version है जो ceramic material से power bank बना रहता है उसकी pricing आपको 399 यान जो की guys 56 डॉलर के करीब इसकी pricing आती है और यह guys चाइना में launch हो रहा है 9 अपरेल को मतलब की 9 अपरेल को यह चाइना में launch हो जाएगा और गैस उसके बाद वहाँ पे sale भी लगना start हो जाएगे तो यह कुछ है इसके features, details and pricing I hope आपको इसकी सारे features और सितर समझ में आ गएँगे, so I hope आपको वीडियो पसंद देएगे, अगर वीडियो चलेएग तो लाइक जरू करिए अपने दोस्तों साथ share करिए और अगर आपने चल पना चलोंग जरू सब्सक्केब करिए और बिले कुन दाज को वीडियो को